दोस्तों, समझ में नहीं आ रहा है कि मैं ये खबर आप लोगों को कैसे बताऊं। दोस्तों, थोड़ी देर पहले ही मैंने आपको Bollywood के जाने माने डायरेक्टर यानी कि निशिकांत कामत साहब को लेकर एक खबर बताई थी कि भैया कैसे उनकी मौत को लेकर एक झूठी खबर सुबह से फैली हुई थी कि भैया आज उनका निधन हो गया है, जबकि वो जीवित थे। यानी कि भैया सुबह से ही ये अफवाह सोशल मीडिया पर फैली हुई थी कि निशिकांत कामत साहब का आज निधन हो गया है हैदराबाद के एक अस्पताल में। तो दोस्तों, ये खबर सोशल मीडिया पर जब वायरल हुई थी तो भाई इस खबर को सुनने के बाद मुझे काफ़ी गुस्सा आया था और उसी पर मैंने ये वीडियो बनाई थी कि भैया इन फेक यूट्यूबर्स के बारे में हम क्या कहें जो कि भैया ब्रेकिंग न्यूज़ बनाने के चक्कर में कोई भी खबर कहीं से भी डाल देते हैं, यानी कि भैया खबर की सत्यता को जानते नहीं है, उससे पहले खबरों को फैला देते हैं सोशल मीडिया पर। लेकिन भैया ये अफवाह अब सही साबित हो गई है, यानी कि भैया थोड़ी देर पहले ही ये खबर निकल के आई है कि निशिकांत कामत साहब का निधन हो गया है। दोस्तों, आपको बता दूं कि निशिकांत कामत साहब ने अपनी फिल्मी कैरियर की शुरुआत मराठी फिल्म के डायरेक्शन से की थी, जिसका नाम था डोंबिवली फास्ट। यानी कि भैया इस फिल्म से उन्होंने अपने डायरेक्शन के फील्ड का शुरुआत किया था। दोस्तों, आपको बता दूं कि निशिकांत कामत साहब ने अपनी फिल्मी कैरियर में डायरेक्शन के साथ साथ एक्टिंग में भी हाथ आजमाया था और उनकी एक्टिंग का लोहा लोगों ने हमेशा माना था। उन्होंने Bollywood के लिए बहुत बेहतरीन काम किया था। उनके द्वारा बनाई गई फिल्मों की अगर मैं बात करूं तो भैया फोर्स, दृश्यम, रॉकी हैंडसम और मदारी, यानी कि भैया इन फिल्मों ने काफ़ी सुर्खियां बटोरी थी सिनेमा घर में। और ख़ास तौर पर अगर हम लोग बात करें दृश्यम की तो भैया दृश्यम के तो लोग आज भी नहीं भूले, यानी कि भैया उनकी बेहतरीन डायरेक्शन और Ajay Devgan की बेहतरीन अदाकारी के बीच में ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बहुत बड़ी हिट साबित हुई थी। लेकिन क्या कहे दोस्तों कि बहुत ही कम उम्र में, यानी कि भैया 50 साल की ही उम्र में उन्होंने इस दुनिया को अलविदा कह दिया। दोस्तों, उनकी तबीयत को लेकर यह खबर सामने आ रही है कि भैया उनको पेट में दर्द की शिकायत थी और इसी वजह से उनको हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था, जहां पर उनकी स्थिति काफ़ी ख़राब हो गई थी और आज उन्हें आईसीयू में भर्ती किया गया था, यानी कि जीवन रक्षक प्रणाली पर उन्हें रखा गया था और अभी थोड़ी देर पहले ही उनका निधन हो गया है। तो दोस्तों, इस खबर को सुनने के बाद हम ये कह सकते हैं कि वाकई में 2020 जो है वो Bollywood के लिए काला साल साबित हो रहा है, यानी कि भैया इस साल Bollywood को बहुत क्षति हुआ है बॉस, और इस क्षति की भरपाई Bollywood कैसे करेगी ये बात तो मुझे समझ में नहीं आ रही है। तो दोस्तों, मैं और मेरी पूरी टीम भगवान से यही प्रार्थना करती है कि निशिकांत कामत साहब की आत्मा को शांति मिले और इस दुख की घड़ी में उनके परिवार को इतनी शक्ति मिले कि वो इस दुख की घड़ी से उबर पाए।